हेलो एवरीवन, आज हम perfect टेंस को पढ़ेंगे कि वो किस तरह से चेंज होते हैं। तो पिछली दो वीडियोस में हमने पढ़ा है सिंपल और कॉन्टिन्यूस को हम पढ़ चुके हैं और अब हम perfect को पढ़ेंगे। perfect टेंस का जो स्ट्रक्चर होता है पहले आप वो देख लीजिए कि present perfect का स्ट्रक्चर होता है subject plus has have, verb की थर्ड फॉर्म और ऑब्जेक्ट। जैसा कि आपको पता है हर perfect टेंस में वर्ब की थर्ड फॉर्म ही यूज़ होती है, वर्ब की थर्ड फॉर्म ज़रूर यूज़ होती है। और अगर तो वो सिंगुलर है तो हैज़ है, हैज़ लगेगा, प्लूरल है हैव लगेगा। और past perfect में हमेशा हमारा हैड ही यूज़ होता है। फ्यूचर में विल शैल यूज़ होता है या फिर हैज़ या हैव में से सब्जेक्ट के सिंगुलर और प्लूरल के कारण वो हैज़ या हैव में से कुछ यूज़ होता है। वर्ब की थर्ड फॉर्म तो चेंज होती नहीं है हमारे पास, और सब्जेक्ट होना ज़रूरी है active टेंस के लिए और ऑब्जेक्ट भी होता ही है। और modal में हमारे पास सब्जेक्ट भी होता है, ऑब्जेक्ट भी होता है, वर्ब की थर्ड फॉर्म होती है। और perfect होगा अगर modal तो उसमें modal प्लस हैव यूज़ होता है। ओके, अब हम इसको पैसिव में कैसे चेंज करेंगे कि सब ऑब्जेक्ट जो है वो आगे आ जाता है, ठीक है। आप देख लेंगे कि ऑब्जेक्ट जो है वो आगे आता है और उसके बाद में हम हैज़ या हैव में से कुछ यूज़ करेंगे, ठीक है, अकॉर्डिंग टू सब्जेक्ट। जो ये यहाँ पर होगा ना, जो हमारा अब सब्जेक्ट न्यू सब्जेक्ट बन जाएगा उसके अकॉर्डिंग हम चेंज करेंगे। प्लस यहाँ पर हम बीन का यूज़ करेंगे, ठीक है। अब ये आपको याद रखना है कि अगर वो perfect का स्ट्रक्चर है तो हमें बीन यूज़ करना है। वर्ब की थर्ड फॉर्म बाय और सब्जेक्ट की आपको पता ही है, ये अकॉर्डिंगली चेंज होंगे। बस यहाँ पे माइनर सा चेंज ये आया है कि यहाँ पर हमने बीन का यूज़ करना है। perfect अगर हमें पता लग जाता है कि ये perfect में है तो हम उसका बीन, बीन को हम यूज़ करेंगे, ठीक है। उसके बाद में इसी तरह से इसमें भी होगा, नेक्स्ट टेंस में भी होगा हमारे पास कि ऑब्जेक्ट जो है वो आगे आ जाएगा, सब्जेक्ट जो है वो पीछे चला जाएगा। और बाय तो लगना ही है, वर्ब की थर्ड फॉर्म लगेगी, इसमें तो ऑलरेडी वर्ब की थर्ड फॉर्म है तो यही वर्ब की थर्ड फॉर्म लग जाएगी। बस एक चीज़ हमें जो ऐड करनी है कि हमने हैड के साथ में हैड तो लगाया, प्लस में हमने बीन लगा दिया, और हैज़ हैव है बीन लगा दिया पासिव में, ठीक है। और शैल विल है तो been have, shall will have been, ये हमने लगा दिया। और modal में भी हम ऐसे ही करेंगे, बीन लगा देंगे, बाकी स्ट्रक्चर सेम रहेगा, ठीक है। अब हम इसके सेंटेंसेस को सॉल्व करते हैं। जैसे कि सब्जेक्ट है हमारे पास he has written this letter. तो आप बताइए कि ये आपको क्या लग रहा है, ही क्या है, सब्जेक्ट है यहाँ पर, this letter जो है ऑब्जेक्ट है, रिटन जो है हमारे पास वर्ब है, और हैज़ जो है ये स्ट्रक्चर में होता है, आपको पता है कि अगर वो परफेक्ट टेंस है तो हैज़ हैव का यूज़ होगा। ये हमारे अकॉर्डिंग टू ये हेल्पिंग वर्ब है वैसे तो, बट अकॉर्डिंग टू हमारे हमें इससे पता चलता है कि ये किस टेंस में फॉल करता है। अगर हम इसको चेंज करेंगे तो हम दिस लेटर को आगे ले आएंगे, ही को हम प्रोनाउन के केस के हिसाब से हिम में चेंज कर देंगे, मैंने आपको पहले बताया। बाय हम प्रेपोजिशन यूज़ करेंगे क्योंकि ये पर्सन है, और वर्ब की थर्ड फॉर्म यूज़ होगी, और हैज़ है तो हैज़ बीन यूज़ होगा, ये हमने पढ़ा था। इसी तरह से सेकंड सेंटेंस में गर्ल है हमारे पास, तो गर्ल को, आ, गर्ल तो गर्ल को पीछे ले जाएंगे, जो हमारा सब्जेक्ट था अब हमारा ऑब्जेक्ट बन चुका है, ठीक है। यहाँ सब्जेक्ट पीछे चला गया, जो सब्जेक्ट था वो ऑब्जेक्ट बन गया है। और यहाँ पे सेल्फी थी हमारे पास ऑब्जेक्ट, तो ये हमारा ऑब्जेक्ट अब आगे आ चुका है। और हैड के साथ में हमने बीन लगाना है, और क्लिक यहाँ पे थर्ड फॉर्म थी हमने वही यूज़ कर दिया, और बाय हमने प्रेपोजिशन लगाना है क्योंकि ये एक पर्सन है। इसी तरह से हम थर्ड सेंटेंस में यूज़ करेंगे। तो यहाँ पर अभी देखिए ये एक सेंटेंस है, मैंने आपको पिछली वीडियो में एक सेंटेंस बताया था कि द पुलिस कॉट थीफ, और मैंने बताया था कि अगर इस तरह की कोई एक्टिविटी होती है जिसमें हमें ये पता चलता है कि ये काम जो है वो किस उसी पर्टिकुलर इंसान के द्वारा किया जा सकता है, तो हम उस सब्जेक्ट को अगर दोबारा ऑब्जेक्ट की तरह से यूज़ ना भी करें तो हमें पता चल जाएगा कि एक्शन को रिसीव किसने किया है। लेकिन आप यहाँ पे सोचेंगे कि यहाँ पर तो मैंने ऐसे किया ही नहीं, यहाँ पे मैंने पुलिस ही लिख दिया। अब मैं उसका रीज़न भी आपको बता देती हूँ कि यहाँ पर एक कॉट वर्ड यूज़ है। तो ये जो कॉट वर्ड यूज़ हुआ है, अब कैच तो कोई भी कर सकता है। देखिए कैच तो एक पर्सन भी कर सकता था, क्या पता उसको किसी पर्सन ने पकड़ लिया हो, तो क्या कॉट के लिए वो पर्टिकुलर वर्ड जो है वो यूज़ नहीं होता है। अरेस्ट पुलिस करेगी ये ज़रूर यूज़ होता है। लेकिन यहाँ पर जो हमने स्थिति को देखना है कि यहाँ पे कॉट वर्ड का यूज़ किया गया। अभी देखिए ये कैसे चेंज होगा, the thief will have, will have यहाँ भी था, अब बीन हमने लगाना है, वर्ब की थर्ड फॉर्म आएगी caught by the police, thief will have been caught by the police. अब कॉट बाय द पुलिस, क्या पता वो किसी और पुलिस ने पकड़ा हो या बाहर के पुलिस ने पकड़ा है, तो यहाँ पे कोर्ट है ना, इसीलिए ये इस तरह से हुआ। अगर हमारे पास यहाँ पे वर्ड होता है अरेस्ट तो हम डेफिनेटली द पुलिस यूज़ नहीं करते, तो हमारा सेंटेंस ऐसे होता the thief will have been caught. Okay, next हमारे पास होगा परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस। अब देखिए परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस जो हमारे पास है, these tenses does not change as the reason जो मैंने आपको पहले ही बताया, reason mention in the previous slide की जो two things can not be came together. अभी आप देखिए जो हमारे पास परफेक्ट कॉन्टीन्यूस का जो स्ट्रक्चर होगा वो किस तरह से होगा, अगर आपको पता हो तो किस तरह से उसका स्ट्रक्चर रहेगा कि उसमें हम हैज़ हैव को यूज़ करते हैं, ठीक है। सब्जेक्ट होता है हैज़ हैव या हैड जो भी है वो टेंस के हिसाब से वो होता है। और हमारे पास क्या होता है, वह बीन यूज़ होता है। अब देखिए आप यहाँ पे परफेक्ट कॉन्टीन्यूस में ही बीन यूज़ होता है। अगर हम उसे पैसिव में चेंज करेंगे तो हमें दो बीन तो लगाएंगे नहीं ऑब्वियसली, ठीक है। तो इसलिए वो दो बीन का चक्कर ना पड़ जाए, इसलिए हम इसको, जैसे कि मैंने आपको पीछे ही बताया, दो म्यान में एक तलवारें नहीं हो, जैसे बी और बीइंग इकट्ठे नहीं आ सकता, बीन और बीन इकट्ठे भी नहीं आ सकता, तो दो चीज़ें इकट्ठे हम नहीं कर सकते, इसलिए हम इसको चेंज नहीं कर देंगे। इसका स्ट्रक्चर मैं आपको बता देती हूँ। सब्जेक्ट हैज़ हैव या कुछ भी बीन है, ठीक है। और उसके बाद में हम जैसे हम राइटिंग लिखेंगे या प्लेइंग लिखेंगे तो वर्ब के साथ में हम I N G लगाएंगे, यानी कि वर्ब की फोर्थ फॉर्म जो है वो हम यूज़ करेंगे। ओके, thank you everyone. तो इतना ही था।